तो हेलो दोस्तों, यदि आप english सीखना चाहते हैं तो आपको english की पहले मीनिंग आनी चाहिए, ठीक है। तो आपको यदि मीनिंग नहीं आती हैं या फिर बहुत कम आती हैं तो आपको अपनी ग्लोसरी यानी कि मीनिंग की संख्या बढ़ानी चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, रोज़ पाँच पाँच मीनिंग याद करना है। तो यहाँ पर मैं आपके लिए कुछ मीनिंग लेकर आया हूँ, आपको इनको रफ में नोट कर लेना है और इनको पढ़ते रहना है, ठीक है। अब यही नहीं पढ़ते रहेंगे, इनको पढ़ के फिर और आगे भी बढ़ना है, तो हम और आगे वीडियो बनाएंगे, बहुत सारे मीनिंग है। तो आपको यदि english अच्छे से सीखना है, एडवांस english तक जाना है और आप वास्तव में english सीखना चाहते हैं तो आपको मीनिंग तो याद करना ही पड़ेगा। तो चलिए फिर पहला मीनिंग है ये, यहाँ पर है विश। विश का मतलब होता है इच्छा करना या फिर चाहना। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ विश, मैं इसका हिंदी अर्थ लिख देता हूँ विश। फिर दूसरा है अनदर, यानी एक और या कोई दूसरा। इसको क्या पढ़ते हैं, अनदर। इसको विश पढ़ते हैं, इसको अनदर। तो क्या लिखेंगे, अनदर, ऐसे अनदर, ठीक है ना, अनदर। फिर चांस, चांस का मतलब होता है अवसर या मौका, इसको क्या पढ़ते हैं, चांस। फिर फ्रेश, फ्रेश यानी ताज़ा या नई, इसको फ्रेश पढ़ते हैं। फिर इसको बिगिनिंग, बिगिनिंग यानी शुरुआत या प्रारंभ, बिगिनिंग, बिगिनिंग, बिगिनिंग यानी शुरुआत या प्रारंभ या आरंभ। ब्लॉट आउट यानी पूरी तरह से हटा देना, ब्लॉट आउट, ब्लॉट आउट, ये दोनों एक साथ याद करना पड़ता है, ब्लॉट आउट। मिस्टेक्स यानी गलतियाँ, मिस्टेक्स यानी कि गलतियाँ, यहाँ पर बहुवचन है यानी कि प्लूरल नंबर में है ये, इसका एस रहता भी है और नहीं भी रहता। फेलर यानी असफलता, फेलर। डिजायर, डिजायर यानी इच्छा। सनशाइन, सनशाइन मीन्स धूप। फिर गिव अप, गिव अप मीन्स छोड़ देना, गिव अप, गिव अप। फिर है डिस्पेयर, डिस्पेयर मीन्स निराशा, डिस्पेयर यानी निराशा, होप, होप यानी आशा। तो इतनी ही मीनिंग आप अभी आपको लिखना है, ठीक है। और अगली वीडियो में हमने नीचे वाली मीनिंग कवर कर दी है, तो आपको इतनी मीनिंग लिखना है और लगभग एक दो दिन तक याद करना है। जितनी ज़्यादा आपको मीनिंग याद रहेंगी उतनी ज़्यादा आपसे इंग्लिश जल्दी बनेगी और अच्छी बनेगी, ठीक है।